आई श्रीडादे मित्रो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल धनू की दुनिया में बात करेंगे धनूराशी वाले जातकों के 13 नवंबर 2020 के दैनिक राशी फिल के बारे में पित्रो वीडियो को अंत तक देखेगा वीडियो के अंत में शुवांक और शुवर अंगी ये दोनों बताये गए हैं चलिये मित्रो वीडियो की सुरुआद करते हैं चलिये मित्रो आज के इस वीडियो की सुरुआद करते हैं आज के सुविचार से भासाओं का अनुवाद ह हो सकता है भावनाओं का नहीं इसे समझना पड़ता है ये मित्रों जानते हैं आज के पंचांग के बारे में दिनांग 13 नौंबर 2020 है तिथी 13 ही है जो संध्या के 6 बच के 1 मिनिट तक रहेगी नक्षात्र चित्रा है जरात्री के 11 बच के 6 मिनिट तक है पक्ष कृष्ण सुक्रवार रहेगा सुरियोदय 6 बच के 42 मिनिट पे होगा सुरियास्त संध्या के 5 बच के 28 मिनिट पे आज का चंद्रोदय आगले दिन के भोर के 5 बच के 22 मिनिट पे होगा चंद्रास्त उसे दिन संध्या के 4 बच के 18 मिनिट पे चंद्र राशी कन्या है जो दोपहर के 12 बच के 32 मिनट तक रहेगी रितू हेमन्त चल रही है दिनकाल 10 गंटे 45 मिनट 49 सगंड का होने वाला है मासमान्त आस्विन है मास पॉर्णिमान्त कार्तिक है जानते हैं आज के शुब समय और अशुब समय के बारे में शुब समय यानि की अविजीत मुर्थ सुबह के 11 बच के 43 मिनट से सुरू होगा और दोपहर के 12 बच के 26 मिनट पे समापत हो जाएगा अशुब समय यानि की दोष्ट मुर्थ सुबह के 8 बच के 55 मिनट से सुरू होगा और सुबह के 9 बच के 34 मिनट पे समापत हो जाएगा वही दूसरा है दोपहर के 12 बच के 26 मिनट से सुरू होगा और दोपैर के एक बच के नौ मिनट पे समाप्त हो जाएगा मित्रो आज का जो राहुकाल है सुबा के दस बच के चवालीस मिनट से सुरू होगा और दोपैर के बारा बच के पांच मिनट पे समाप्त हो जाएगा दिशाशूल पश्चिम रहेगा तो मित्रो ये था आज का पज्ञांग जानते हैं आपके दिन के बारे में संचिप्त में फिर जानेंगे पूरी विस्तार से स्वास्त सामानने रहेगा धन संपत्ती के नजरिये से दिन सामानने वेतीत होगा परिवारी के जीवन अच्छा रहने वाला है प्रेम शमंद सामानने रहेगा वेवशाई की बात करें तो दिन अच्छा नहीं है वेवाही के जीवन सामानने रहने वाला है आईए मित्रो बात करते हैं आपके दिन के बारे में पूरी विस्तार से तो आखों के मरीच प्रदुसित जगहों पर जाने से बचिये क्योंकि धुआ आपकी आखों को नुकसान पहुचा सकता है अगर मुम्किन हो तो सूरज की तेज रोष्णी से भी बचिये करीबी दिस्तादारों के घर जाना आज आपकी आर्थिक स्तिती को बिगाड़ सकता है आपकी परिवारी के सदस्यों को काबू में रखने और उनकी नसुनने की प्रविरती की वज़ा से बेवजह वाद विवाद हो सकता है और आपको आलोचना का सामना करना पड़ सकता है आपकी उर्जा का स्तर उंचा रहेगा क्योंकि आपका प्रिये जो है अपने लिए बहुत सारी खुसी की वज़ा सावीत हो सकती है इस रासी के कारोबारी आज किसी करीबी की गलत सलाह के कारण परिसानी में आ सकते हैं जौब करने वाले जातकों को आज कारे छेतर में सोच समझ कर चलने के अवश्यक्ता है छात्रों को सलाह दी जाती है कि यारी दोस्ती के चक्कर में इन कीमती पलों को खराब मत करिये शुभरंग हरा और फिरोजी है तो मित्रो यह था आज काप का राशिफल उम्मीद करता हूँ दोस्तो ये वीडियो आप सभी को अच्छे लगी होगी अच्छे लगी तो लाइक कर दीजे हमारे यूटूब चैनल धनू की दुनिया पे मित्रो पहली बार आये हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तो चलिए मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए खुश रहिए मुस्कुराते रहिए आस पास सफाई रखिए घर वालों का खाया लखिए आज का दिन मंगल मैं बीते शुब बीते अच्छा बीते यही काम ना करते हैं यह श्रादे